जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त एंड होस्ट कुलदीप, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने चैनल weekly gk trick का पार्ट ऑफ ncc. दोस्तों आज हम बात करेंगे अपने नए सेशन को लेके। नया सेशन नहीं, मतलब इसमें हमारा जो नया चैप्टर यानी एक नया सेशन के हिसाब से हमारा एक नया पेपर चलेगा, ठीक है। इससे पहले हमने आपको पता होगा हमारी जो 28 वीडियो बन चुकी है, यानी ये 29 है, तो 28 वीडियो में हमारा जो कॉमन पेपर था, अभी हमने आपको बताया था ना कॉमन पेपर, तो कॉमन पेपर में हम आज जो आपका Army विंग से हो, चाहे आप चाहे नेवी विंग से हो, चाहे आप एयर विंग से हो, तो तीनों विंग के लिए वो कॉमन पेपर था जो मैंने आपको 28 वीडियो में कंप्लीट करा रखा है। कुछ क्वेश्चन होंगे वो मैं आपको यहाँ पर सेपरेट वीडियो में अलग अलग आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो हमारा 29 चैप्टर चालू हो गया जिसमें हम स्पेशलाइज पेपर होंगे, ठीक है। आपको पता होगा ncc में दो पेपर होते हैं, कॉमन पेपर, एक होता है स्पेशलाइज पेपर, ठीक है। तो स्पेशलाइज पेपर मैंने बोला था उस दिन मेंशन कर दूंगा जिस दिन हम स्पेशलाइज पेपर पढ़ाएंगे। और ठीक है, स्पेशलाइज पेपर जो होता है ना, मैं खाली Army विंग के लिए पढ़ाता हूँ, ठीक है। लेकिन जो आपका कॉमन पेपर होता है Army, नेवी और एयर के लिए, तीनों के लिए पढ़ाता हूँ, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो स्पेशल पेपर ओनली Army के लिए, ठीक है। तो उसमें हमारा सबसे शुरू सीक्वेंस से ही बात करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। उसमें हम Armed Forces के बारे में बात करेंगे, यानी सशस्त्र बल किसे कहते हैं। तो चलिए शुभारंभ कर देते हैं वीडियो का, ठीक है। उससे पहले आप क्या करना है, क्या एक छोटा सा काम करना है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, अपने सभी साथी संबंधी को भी जोड़ दीजिए, ठीक है, ताकि उनको भी बेनिफिट मिले सारी चीज़ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर बेहतर कंटेंट के साथ, पिक्चर के साथ मैं आपको चीज़ें क्लियर करूंगा, डिस्प्ले करूंगा, ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, ठीक है, यह ध्यान रखना। और बाय लैंग्वेज हमारा चलता है, आप सभी को पता होगा। चलिए, तो आपको पता होगा कि हम सभी मतलब जो भी हमारा टॉपिक होता है उसे शुरुआत एंडिंग, मतलब जो शुरुआत होती है टॉपिक से करते हैं और एंडिंग भी हम आपको इस टॉपिक से करते हैं। यानी जो होता है ना हमारा first impression is last impression, ये ध्यान रखना। कहीं कहीं फॉलो होता है, कहीं कहीं नहीं होता है, तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। तो हम चैप्टर से शुरुआत करेंगे। तो यहाँ पर हमारा Armed Forces, ठीक है, आर्म का मतलब होता है सशस्त्र, ठीक है, और फोर्सेस का मतलब बल। तो सशस्त्र बल कौन होता है? हथियार वाले। हथियार वाले कौन होते हैं? अपने Army, नेवी और एयर। यानी आपको पता होगा कि हमारा, मैं यहाँ पर बता दूं कि हमारा जो पार्लियामेंट है वो तीन बम्बों पर टिका हुआ है, तीन बम्बों पर टिका हुआ नहीं, टिका हुआ है। तो टिका हुआ कौन कौन सा? एक तो आपकी लेजिस्लेचर, एक आपकी एग्जीक्यूटिव और एक आपकी जुडिशरी। तो ऐसी हमारा जो भारत है ना, यानी इंडिया है जो, वो भी आपने तीन मतलब बल पर टिका हुआ है। कौन कौन से बल है? तो वो एक Army है, एक नेवी है और एक प्लस एयर है, ये आपको ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पर सारी आपको डिस्प्ले करने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आएगी उम्मीद करता हूँ। चलिए, तो यहाँ पर मैं क्वेश्चन के माध्यम से आपको सारी सीक्वेंस चीज़ें बताने वाला हूँ, यानी आपको जीरो परसेंट, जीरो से हंड्रेड परसेंट बताने वाला हूँ, ये आपको ध्यान रखना, ओके। तो जीरो से हंड्रेड परसेंट बताने वाला हूँ, तो बस मजे से आराम से कान में लीड्स लगाइए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए बस अब आराम से देखना, कोई बातें नहीं करेगा, ठीक है। अब मम्मी पापा से बोल दीजिए, मम्मी बातें बात मत करिए, मेरे को काम मत बोलना, मैं आप अच्छे से तैयारी करना चाह रहा हूँ, क्यों? क्योंकि आपको सी एग्जाम क्लियर करना है, आपका एग्जाम आने वाला है, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस पूरा डिटेल्स के साथ कंप्लीट कराऊँ, उसके बाद आपका कॉमन मतलब जो आपके मॉडल पेपर है वो भी कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि how many army in India. तो आपको पता होगा Army हमारे मतलब जो आपकी नेवी, Army का मतलब होता है कि इसमें जो सेना, और सेना के भी टाइप्स होते हैं, जैसे Army हो गया, एयर एयर हो गया, और हमारा एक हो गया Army, एयर और आपका नेवी। तो ऐसे भी टाइप्स होते हैं। तो हमें पता है आपको तीन है, कौन कौन से आपको पता होगा, एक Army, ठीक है, दूसरा नेवी और तीसरा एयर, तो आपको पता होगा, ठीक है। तो आप देख रहे हो Army के तो ये रहे, है ना, ये किसके Army के, जिनको ना पता होगा पता भी होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना नारायण, ठीक है, ये भी हमारे चेंज हुए, तो सारे मैं आपको नाम वाम सब चीज़ बताऊंगा डिटेल्स, ठीक है। फर्स्ट कौन होल्डर कौन था ये आपको, ठीक है, ये हमारे कौन से नेवी के हैं ना, नेवी के, और ये वाला जो ध्यान रखना भी ए है, अभी मनोज मुकुंद जो मनोज थे ना वो चेंज हो गए, ठीक है, ध्यान रखना। अब बात विष्णु ऐसे कुछ नाम था उनका इससे पहले वाले नेवी के, ठीक है, ध्यान रखना। तीनों हैं यहाँ पर, मैं इनके सारे पिक्चर्स के माध्यम से आपको चीज़ें कर लूँगा, ठीक है, मतलब डिटेल्स के साथ, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। चलिए फिर शुरुआत कर लेते हैं आज का हमारा सेशन को और अच्छे तरीके से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपना Army वाले हैं हम, मतलब Army विंग से मैं भी था, तो आपको भी मैं Army विंग से पढ़ाऊंगा, आपको पता होगा, तो यहाँ पर ध्यान रखना। तो Army विंग से ही शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं भारतीय सेना यानी जो Indian Army से रिलेटेड कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये ध्यान रखना। यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना आपका वन लाइनर क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, जो मैं आपको कराऊंगा, ध्यान रखना, धीरे धीरे होगा सारी चीज, ठीक है, एक दिन एक दिन में कुछ नहीं होता, ठीक है, ध्यान रखना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Army. तो प्रेजेंट टाइम में जो Army के हेड कौन है, प्रेजेंट टाइम में who is the head of present in a present time of army, तो चीफ आपसे पूछ लेगा, ये ध्यान रखना। तो कौन है आपको ध्यान रखना है। तो इस समय जो है यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में Army के, तो वो है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, ठीक है, कौन, जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। अब इनके पीछे ना हम कुछ भाई नाम सुनते हैं वो, है ना, इनके नाम लगे होते हैं जैसे P V S, P V S M, A V S M और वी एस एम। जब मैं आपको अभी इसी में Armed Forces डिफेंस सर्विस में जो हमारे गैलेंट्री और नॉन गैलेंट्री अवार्ड होते हैं ना, इससे पहले मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो आप जाके सर्च करोगे ना gallantry and non gallantry award by Kuldeep sir, या आप कुछ भी बिना नाम के भी कर दीजिए, मेरी वीडियो मिल जाएगी। तो आपको ये P S, P V C M, A, A V S M और ए वी एस एम मैं आपको सारे यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। लेकिन आपको यहाँ पर थोड़ा एक ओवरव्यू दे देता हूँ। तो पी एस एम का मतलब होता है परम विशिष्ट सेवा मेडल, ठीक है, मतलब इनको डिफेंस, मतलब इनके जो वर्क होता है ना उनके बिहाफ पर ये अचीवमेंट दी जाती है। एक होता है A V S M, A V S M, ठीक है, अति विशेष सेवा मेडल, एक होता है वी एस एम, विशेष सेवा मेडल। तो कई टाइप्स के होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना, आपको ध्यान रखना है। चलिए ठीक है, अब Army का जो चीफ होता है ना उसको एक एब्रीवेशन नाम दे देते हैं। एब्रीवेशन का मतलब होता है शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एब्रीवेशन, एब्रीवेशन। तो एब्रीवेशन का मतलब होता है संक्षिप्त रूप में, तो उनको क्या कहते हैं, C O A C, C O A S. आपसे पूछे कि what is the full form of C S, तो आपको यही लिखना है क्या, चीफ ऑफ Army स्टाफ। तो समझ गए कि what is the full form of C O S, तो भैया chief army, chief officer army staff, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उम्मीद करता हूँ अच्छे समझ गए होंगे। अब भैया बात कर लेते हैं एच क्यू। एच क्यू का मतलब होता है हेड क्वार्टर, हेड क्वार्टर। अब इसका हेड क्वार्टर कहाँ है Army का, तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर कहाँ पर है, दिल्ली का, दिल्ली में मतलब न्यू दिल्ली, ठीक है, जो कैपिटल है किसकी, भारत की, ठीक है, इंडिया की। कई बार ना हम बोलते हैं दिल्ली, तो न्यू दिल्ली है, ये आपको ध्यान रखना कैपिटल। अब Army जो डे है वो आप सभी को अच्छे से पता होगा, पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। तो Army डे कब मनाया जाता है, पंद्रह जनवरी को, आपको ध्यान रखना। और आपको पता होगा हमारा जो तेईस जनवरी को किसका आप किस मतलब जयंती पर बनाया जाता है, तो भैया आपको ध्यान रखना है यहाँ पर बनाया जाता है पराक्रम दिवस, पराक्रम दिवस है ना। पराक्रम दिवस किसकी जयंती बनाया जाता है? सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, जिनका एयरपोर्ट है कहाँ पर? कोलकाता में, ये आपको ध्यान रखना है। अब जो Army का फॉर्मेशन हुआ था कब हुआ था? तो भैया एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठारह सौ अठारह सौ पचानवे, आपको ध्यान रखना। अब जो फर्स्ट जनरल थे, फर्स्ट जनरल कौन थे? तो उस समय आपको पता होता जस्ट भारत आज़ादी हुआ था, तो हमारे पास इतनी कमांड भी नहीं थी कि हम अपनी मेंटेन कर सकें। तो उस समय ब्रिटिश ही हमारे फर्स्ट जनरल थे वहाँ पे, ध्यान रखना। तो कौन थे? जनरल सर रोब लोकर्ट, है ना, ये ध्यान रखना है। तो जनरल सर रोब लोकट, तो आपको मैंने यहाँ पर दे दिया, कोई पूछ लेता है, ठीक है, ध्यान रखना। अब भैया ध्यान रखना जो कमांडर इन चीफ यानी जो Army है ना, मतलब आपसे एक क्वेश्चन पूछा कि who is the commander in chief of army, तो उस समय आपका जो आंसर होगा ना वो मत ध्यान रखना कि आपकी जो जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, नहीं, तो आपका आंसर क्या होगा उसे ध्यान रखना प्रेसिडेंट। क्यों? प्रेसिडेंट जो होते हैं ना वो तीनों विंग, तीनों विंग का मतलब Army, नेवी और एयर, इनके हेड होते हैं, ठीक है। और इसके किसके अंदर आता है तो ध्यान रखना विच army, navy and air is the under which defence वो मिनिस्ट्री, तो ध्यान रखना डिफेंस मिनिस्ट्री। तो ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। एक हमारे होते हैं भैया V O C S, V O C का मतलब होता है वाइस ऑफिसर, सॉरी यहाँ पर ध्यान रखना है ना, एक तो होता है वाइस ऑफिसर, आ, मैं यहाँ पर ठीक है नाम नहीं आ रहा आ, आपके फिर अकेडमी सर्विस, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा एक चीज़ को ध्यान रखना है, वीओसी का मतलब आपके जो वाइस डिप्टी सी वो होते हैं ना चीफ मिनिस्टर, मतलब chief minister sorry chief staff, ठीक है, ध्यान रखना। तो कौन होते हैं? Army स्टाफ, ठीक है। तो vice officer chief army staff, तो कौन होते हैं यहाँ पर फुल फॉर्म ध्यान रखना थोड़ी, ठीक है, याद आ गई मेरे को। तो vice officers chief army staff, तो कौन है भैया? जनरल जनरल चांदी प्रसाद मोनोटी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कई बार ना हमें बचपन में या हम चीज़ें ना ये याद तो रख लेते हैं Army के मतलब जो सी ओ एस एन है, चीफ, आपके ध्यान रखना जो, ठीक है, एक तो जनरल, ठीक है, हमें याद रहता है मनोज मुकुंद नरवणे, लेकिन जो हमारे वाइस वो होते हैं ना जनरल, तो उनको हम याद नहीं कर पाते, तो यहाँ ध्यान रखना जनरल चांदी प्रसाद मोंटी है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो उम्मीद करता हूँ अच्छे समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं थोड़ा नेवी के बारे में भी, ठीक है, ध्यान रखना, ओवरव्यू लेते हैं छोटा छोटा सा। तो यहाँ पर एवी के और नेवी के जो प्रेजेंट टाइम में जो है यहाँ पर, अब ठीक है ध्यान रखना, Army में जो रैंक होती है हमारी जनरल होती है, तो ऐसी जो नेवी में रैंक होती है ना हेड मतलब सबसे ऊंची, तो वो होती है यहाँ पर नेवी में एडमिरल, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो कौन है प्रेजेंट टाइम में हेड चीफ नेवी के? तो एडमिरल आर हरि कुमार, ठीक है, ये भी पी वी एस एम बनी परम विशिष्ट सेवा मेडल, ए वी एस एम ये आपको अति विशिष्ट सेवा मेडल, और एक है वी एस एम विशिष्ट सेवा मेडल, ये आपको, ठीक है, इनको शॉर्ट फॉर्म में एब्रीविएशन में कहा जाता है सी एन एस, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, समझ गए, ये आपको, चलिए ठीक है। अब हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर कहाँ पर है भैया? तीनों विंग का ही हमारा दिल्ली में है, ठीक है, ध्यान रखना है। नेवी डे कब बनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, इन चीज़ों को जितने भी डे है ना ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया अभी Army का, तो Army का पंद्रह जनवरी और तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस पूछ सकता है, ये आपको ध्यान रखना है, चलिए ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखना चीफ नेवल स्टाफ, ठीक है, आपको ध्यान रखना, क्या मैं लिख दूँ फिर भी आपको दिक्कत हो कभी, ठीक है, chief naval staff, chief naval staff.
ये आपको ध्यान रखना है। चलिए ठीक है, अब इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? फॉर्मेशन हुआ था 26 जनवरी 1950 को। इसके फर्स्ट जनरल कौन थे? तो भैया real rear admiral John Talbot Swegenhall, तो ये भी एक ब्रिटिश थे उस समय, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब भैया कमांडर इन चीफ, तो मैंने आपको बोला है कि तीनों जो विंग है उनके कमांडर इन चीफ तो प्रेसिडेंट है, लेकिन चीफ अलग अलग मेंबर है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। और किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? डिफेंस मिनिस्ट्री के, ये आपको ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं थोड़ी अपनी एयर वाली की भी, है ना। तो आपने सुना होगा ना अभिनंदन अटैक करके आए थे जो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एयर, एयर के अब ध्यान रखना, जैसे मैंने आपको बताया Army की जनरल, तो नेवी की आपकी एडमिरल, तो ऐसी हमारी जो एयर होती है उनकी हेड मतलब जो रैंक होती है वो कौन सी होती है? एयर चीफ मार्शल, ठीक है, एयर चीफ मार्शल। तो प्रेजेंट में कौन है? तो एयर चीफ मार्शल, रैंक लगा के लिखना, कभी भी नाम से पूछे ना, ये ध्यान रखना। But who is the chief of air staff, तो आपको ध्यान रखना, रैंक लगानी पहले, air chief marshal Vivek Ram Chaudhari, ठीक है, आपको ध्यान रखना, C H A U D A R I Chaudhari, P V S M, A V S M, ये सारे विशेष मेडल, ये आपको ध्यान रखना। इनको भैया क्या कहते हैं? सी एस, तो भैया चीफ एयर स्टाफ, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब इसका हेडक्वार्टर मैंने बोला न्यू दिल्ली में तीनों का ही है, ठीक है। अब साथ ही साथ एयर डे, एयर डे कब बनाया जाता है? तो ध्यान रखना आठ अक्टूबर, आठ अक्टूबर को बनाया जाता है। अब मैंने आपको बताया था Army का बनाया जाता है तो पंद्रह जनवरी को, ठीक है। आपका जो नेवी का बनाया जाता है कब मनाया जाता है? तो भैया जीरो चार मतलब दिसंबर को। और भैया आपका जो आपका एयर का, एयर का बनाया जाता है आठ अगस्त। तो आपको ऐसे ऐसे याद कर लेना, ठीक है, ध्यान रखना। तो भैया पंद्रह हो गया और जीरो में चार में आठ दो देंगे तो भैया ध्यान रखना है हमारा कौन सा हो जाएगा, आठ तारीख हो जाएगी, चार प्लस चार, तो आपको ध्यान रखना, ठीक है। इसके पहले जनरल कौन थे, मतलब सॉरी जनरल नहीं, यहाँ पर थोड़ी ध्यान, ध्यान रखना, मिस्टेक हो गई। इसके मतलब जनरल नहीं, पहले एयर चीफ मार्शल कौन थे, ठीक है। इससे पीछे वाले मैंने आपको बताया था ना जनरल, तो यहाँ मतलब Army में, Army में तो जनरल होंगे, लेकिन नेवी में क्या होंगे, एडमिरल। तो फर्स्ट एडमिरल कौन है, तो थोड़ा ध्यान रखना, यहाँ गलती हो गई। तो फर्स्ट एडमिरल आपको ये ध्यान रखना जो आपके जॉन टल्बर्ट, ठीक है। और हमारे फर्स्ट ही कौन थे वायुसेना के, तो वो थे first air chief marshal, air chief marshal Thomas Elmhirst, ये आपको ध्यान रखना। इसके कमांडर इन चीफ तो प्रेसिडेंट थे, ठीक है। ये आप, ये आपको फोटो मैंने दिखा दी, अभी न्यू बने हैं, ठीक है, नवंबर में, ठीक है, ये आपको चलिए ध्यान रखना, ठीक है। तो शुरुआत आगे को और बताने से पहले मैं आपको बता दूं, ये हमारी एक ncc ट्रिक बुक लॉन्च काफ़ी पहले हो चुकी है और बहुत डिमांड लोगों ने खरीदी भी है, ठीक है। बहुत मेरे पे यहाँ पर परचेज के मैसेज आते हैं, मैंने काफ़ी दिए, इससे पहले मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दिए थे परचेज के, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमारी नीट ncc ट्रिक बुक है जिसमें सारे आपके जो क्वेश्चन है ना, ncc कॉमन और जो Army में कॉमन और आपके जो स्पेशल पेपर है विद द ट्रिक मैंने आपको यहाँ पर प्रूफ के साथ बताया, प्रैक्टिकल में आप देख सकते हो, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखना। तो इसकी हमारी शुरुआत में नाइन्टी रुपये थी, हमने इसको नाइन्टी रुपये कर दिए। तो भैया जल्दी कर लीजिए, ऑफर लिमिटेड है, ठीक है। उसके बाद पेपर हो जाएंगे तो कोई बेनिफिट नहीं होगा उसके बाद, ठीक है, ध्यान रखना। तो अभी आपका रामबाण बान, रामबाण है, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो अभी परचेज कर लोगे तो आपका बहुत बेनिफिट है। नाइन्टी रुपये बहुत मैंने चीपेस्ट प्राइस रखे ताकि आपको भी दिक्कत ना हो, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए, तो जिसको भी चाहिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, आपको, आपको कोई सुविधा मिल जाएगी सारी, ठीक है। बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन जितने भी यहाँ पर जो है ना थ्योरी, मैं इसको थ्योरी वाइज पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। थ्योरी वाइज हमारे आपके एमसीक्यू बनते हैं और आपके जो आ, ऑब्जेक्टिव टाइप्स, वो सारे यहाँ क्वेश्चन बनते हैं थ्योरी वाइज। तो एक एक चीज़ बता रहा हूँ, मजे आ रहा होगा, उम्मीद कर लिए, ठीक है। आनंद की प्राप्ति हो रही है ना, तो कमेंट में जरूर बताइए कि हाँ सर आनंद की प्राप्ति हो रही है आपकी क्लास में, ठीक है, होनी भी चाहिए यार, ध्यान रखना। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, how many regiment are there in India. तो आपकी जो ए, जो रेजिमेंट है, रेजिमेंट भी किसमें, Army के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, पहली बात मान लो, ठीक है, ध्यान रखना। रेजिमेंट अलग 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 होती है, जैसे नेवी की अलग, आपकी एयर की अलग, तो मैं यहाँ पर Army की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखना। तो how many regiment are there in Indian army, तो ध्यान रखना कितनी रेजिमेंट है टोटल, तो टोटल रेजिमेंट कितनी है हमारे पास 31। रेजिमेंट का मतलब होता है group of some, group of some army soldiers, ठीक है। अब जैसे आपने सुना होगा सिख रेजिमेंट है ना, आपने सुना होगा जैसे आ, अब ऐसे तो मेरे को याद नहीं आ रही, सिख रेजिमेंट हो गया जिसमें कुलदीप चांचल भी थे, है ना, मतलब जो वाले नाइनटीन सेवेंटी वाला युद्ध हुआ था ना उस समय, महबूबा मुफ्ती के, महबूबा मुफ्ती नहीं, उसमें पाकिस्तान वाले 72 वाले में, ठीक है, शेख मुजीबुर रहमान थे उस समय, ठीक है। तो ऐसी रेजिमेंट होती है, सिख रेजिमेंट हो गई है ना आपके जैसे, और आपके मणिपुर में बहुत सारे गोरखा रेजिमेंट हो गई, तो ये हमारी रेजिमेंट होती है ना, ठीक है, पीपल अलग अलग सेक्टर वाइज, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ हमारी दो रेजिमेंट और होती है, कौन कौन सी, एक होती है आर्टिलरी, और सॉरी आर्टिलरी, ठीक है, ध्यान रखना। अभी होता क्या है मैं वो आपको डिस्प्ले करूंगा, सारी चीज़ एक्सप्लेन, बस रुकिए यार, सबर का फल मीठा होता है, सारी चीज़ बताऊंगा, आपका एक डाउट नहीं छोड़ूंगा मैं, और जो डाउट है आप कमेंट में बोल सकते हो मेरे को, मैं सारी चीज़ें वहाँ पर रिप्लाई कर दूंगा। एक होती है हमारी, इसके अलावा भी हमारी कुछ रेजिमेंट होती है, एक होती है Artillery Regiment, एक होती है भैया Armoured Regiment, ठीक है। Armoured Regiment को हम क्या कहते हैं हिंदी में, बख्तर रेजिमेंट, है ना, बख्तर बंद रेजिमेंट, ये ध्यान रखना। तो जो Army यानी Armoured Regiment होती है उनकी संख्या कितनी होती है, तो 63, ये आपको ध्यान रखना, छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड होती है। अब जो आपकी जो Artillery Regiment है सर ये तो बता दिया, अब इसका काम क्या होता है, यानी इसका जो वर्क होता है ना वो क्या होता है, तो सुनिए मेरे आप, यहाँ पर मैं आपको अच्छे से कर दूं कि युद्ध क्षेत्र में ऐसी श्रेष्ठता हासिल करना जिसमें दुश्मन ना तो हमारे अभियानों को में दखलंदाजी करे और ना ही अपना अभियान आगे बढ़ा सके। मतलब जो आर्टिलरी, देखिए जो आर्टिलरी होती है ना, आर्टिलरी का मतलब होता है कि वेपन के साथ चलती है, ठीक है, और वेपन के साथ साथ ये ना एक प्रोटल का रिक्की प्रोटल है, आपने सुना होगा ना प्रोटेक्टिव प्रोटल रिक्की, तो ये चीज़ें मतलब जांच पड़ताल करती है। तो इनका काम क्या होता है कि मतलब जो भी हमारा वॉर एरिया होता है ना उसमें भैया ये महारत हासिल होते हैं, और साथ ही साथ ये दुश्मन को एक्टिविटी चेक करते हैं और अपने अभियानों को मतलब एक सही दिशा में देते हैं, ठीक है। तो मतलब उसमें दुश्मन की एक्टिविटी देखते हैं, साथ ही साथ अगर दुश्मन कोई एक्टिविटी कर रहा है तो उसे वहीं डिस्ट्रॉय कर दो, तो इनका काम होता है Artillery Regiment का, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, ध्यान इंग्लिश हिंदी में दोनों है तो आप देख लेना, ठीक है। उसके बाद होता है Armed Regiment. आर्म रेजिमेंट का मतलब होता है बख्तरबंद रेजिमेंट, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि बख्तरबंद सेना की भूमिका आक्रमण और बचाव, यानी इसमें जो आर्मर, अब देखो आर्म, आर्म का मतलब शस्त्र बल, सिंपल सी बात है फायर भी करेगी, और सिंपल सी बात है कोई घायल होगा तो अपना बचाव भी करेगी। तो ये कौन सी रेजिमेंट है ध्यान रखना, अपना आपको प्रोटेक्टिव भी करेगी और फायर भी करेगी, ठीक है, डिस्ट्रॉय भी करेगी दुश्मन को, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमारी कौन सी है वो Armoured Regiment. तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा Artillery Regiment और Armoured Regiment, इतना ही पढ़ना है आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना है क्योंकि आपके एग्जाम में देना।
चलिए उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। सारी यहाँ क्वेश्चन पूछ सकता है कि how many regiment in Indian army, तो आपको ध्यान रखना है थर्टी वन, ठीक है, परसेंट टाइम में, ये आपको ध्यान रखना। नाम तो मैं नहीं बताऊंगा, फायदा कुछ भी नहीं है, लिखना थोड़ी होता है वहाँ पर, ठीक है। एक दो पूछ लेता है, बाकी आपको याद रहेगा, सीख होता है, हमें याद रहता है गोरखा रेजिमेंट, दो तो मेरे को याद है, बस दो ही पता है अभी तक वैसे तो है, बहुत लिखी हुई इकतीस, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं। कई बार ये जो क्वेश्चन है, अब ये जो क्वेश्चन है ना यहाँ पर जो basic structure of Indian army, यानी Indian Army का स्वरूप किस प्रकार होता है, ठीक है। अब स्वरूप क्या होता है सर ये तो बता दीजिए हमें। अब देखिए मैं छोटा सा एग्जांपल दूंगा और आपके माइंड में सारी जो पिक्चर है वो क्लिक होने वाली है। सुनिए मेरे, आपने इंडिया का नाम सुना होगा है सर? अरे सर इंडिया में तो हम रह रहे हैं, जैसे हमारा जन्म हुआ है, बिल्कुल यार रह रहे होंगे, मैं भी तो इंडिया में रह रहा हूँ। तो सुनिए, अब आपने इंडिया सुना है, ये इंडिया, अब ये बात सुनिए, ये हमारा क्या इंडिया, प्यारा भारत इंडिया। अब आपको पता होगा इंडिया में सबसे छोटी इकाई क्या होती है, आपको पता होगा गांव होता है सर जी, ये तो छोटी बात है। अब उसके आगे बताना मेरे को सर, गांव के आगे आ, वो होता है हमारा ब्लॉक होता है। अरे सर बस इतना, चलिए मैं थोड़ा आपको रुकिए यहाँ पर थोड़ा वो लिखूँ, एक मैं हिंदी इंग्लिश में नहीं, इंग्लिश में लिखता हूँ, ठीक है। आपको पता होगा विलेज, ठीक है। तो हमारा कौन सा स्वरूप होता है, स्वरूप का मतलब मैं आपको बता देता हूँ स्ट्रक्चर। अब इंडिया है, वो सबसे छोटी यूनिट हमारी क्या होती है, ये विलेज होती है सर। उसके बाद बोलोगे सर ये तो पता है मुझे, और आगे बताओ, बोलोगे इसके बाद सर होती है ब्लॉक, बिल्कुल यार आपको तो पता है। बोलोगे सर उसके बाद मेरे को पता है, ब्लॉक के बाद होती है हमारी क्या, आपकी तहसील, ठीक है, तहसील ये तो पता थी सर हमें। इसके बाद और क्या होती है, तो आप थोड़े यहाँ पर चकरा जाओगे। उसके बाद होती है हमारी जिला परिषद, ठीक है, जिला परिषद। और उसके बाद बताओ मेरे को, जिला परिषद के बाद, जिला परिषद के बाद होती है आपकी मंडल, तो यहाँ पर लिख देता हूँ क्या, मंडल। जिला परिषद के बाद क्या होती है, मंडल। और सर आगे बताओ मंडल के बाद, तो मंडल के बाद जो बनते हैं वो होते हैं हमारे स्टेट, और स्टेट से मिलकर बनता है हमारा क्या, भारत, इंडिया। तो समझ हो हमारा स्वरूप कैसा है, यानी जो हमारा सबसे छोटे यूनिट है ना इंडिया, वो विलेज है, विलेज जो मिलकर बनाते हैं क्या, ब्लॉक, ब्लॉक मिलकर बनाते हैं तहसील, तो तहसील मिलकर बनाते हैं जिला परिषद, जिला परिषद मिलकर बनाते हैं मंडल, और मंडल बनाते हैं मिलकर स्टेट, और स्टेट मिलकर बनाते हैं क्या, इंडिया। तो समझो ऐसा स्वरूप है। तो सेम ऐसी हमारा जो Army का डिवीजन है। तो बस उम्मीद करता हूँ ना आप समझ गए होंगे, समझ गए ना। तो बस यार हमारे जो Kuldeep Sir है ना वो ऐसे ही पढ़ाते हैं आपको, ठीक है, चीज़ें रटाएंगे नहीं कभी भी, ये ध्यान रखना, समझाएंगे हमेशा। आपकी जो समझ में ना आए उसको थोड़ा हम टाइम दे के भी समझा देंगे, ठीक है। काम ही हमारा यही क्या है, ठीक है, चीज़ों को रटाना नहीं, समझाना, ओके। चलिए समझ में आ रहा है ना, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं अब Army का स्ट्रक्चर। तो आपको Army पढ़ना है, तो भैया जो बेसिक स्ट्रक्चर यानी Army का जो बुनियादी ढांचा है वो कैसा है, किस प्रकार है, मतलब कैसे कैसे डिवीजन हर काम में बांट दिए जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमारे ये, आ, ये इतने डिवीजन है, मतलब जो Army होता है ना उसके यहाँ पर यहाँ पर डिवीजन बांटते हैं, यानी डिवीजन का मतलब होता है कि हर किसी को काम अलग दे देते हैं। अब भारत का प्रेसिडेंट है, भारत का प्रेसिडेंट है वो अकेला तो सारी मतलब हेड तो वही होता है, सारी कुछ देखता है, लेकिन वो डायरेक्टिव वे में थोड़ी देखता है, इनडायरेक्टिव वे में देखता है ना।
यानी आप बात बात बोलूँ कि जो हमारा प्रेसिडेंट है उसके जो स्टेट में कौन है हेड, मतलब उसके उसके द्वारा तो अपॉइंट किए जाते हैं ना गवर्नर, तो वो उसको देख रहा है। अब भैया अब गवर्नर तो सारे काम करता नहीं है, चीफ मिनिस्टर करता है, उसके नीचे मेंबर करते हैं, तो ऐसे डिवीजन बटे हुआ है, ये ध्यान रखना। जैसे आपने पता होगा त्रिस्तरीय पंचायत राज व्यवस्था आपने पढ़ा होगा ना, बलवंत राय मेहता समिति है ना, नागौर में स्थापना की थी दो अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी है ना, फिफ्टी सेवन में। क्योंकि गांधी जी दो अक्टूबर को इसलिए करी थी क्योंकि जो गांधी जी है ना वो मतलब एक सेंट्रल डिसेंट्रलाइजेशन चाहते थे, यानी जो शक्ति कराना है ना उसका विकेंद्रीकरण, यानी सत्ता जो है ना किसी एक के पास ना हो, सबके पास हो, इसलिए हमारा जो पंचायती राज व्यवस्था आई थी, आपको पता होगा बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है। चलिए तो अब बेसिक स्ट्रक्चर जान लेते हैं उसका, हमारा डिवीजन का, अब वो Army का। तो हमारा एक डिवीजन होती है, क्या डिवीजन मतलब एक पहले बेसिक जैसे हमने गांव बात करी थी ना, तो ऐसे हमारा क्या होता है डिवीजन होता है, ठीक है। मतलब ले मैं बताऊँ आपको, ठीक है। तो सबसे पहले होती है डिवीजन, ठीक है, Army की, ऊपर से ध्यान रखना, अब वो तो ये ऊपर से चल रही है, ठीक है, मतलब बिग में ये लिख लेना बिग, तो ऊपर से नीचे तक ले जा रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखना, ऊपर से नीचे ले जा रहा हूँ, ठीक है, डिवीजन। तो यहाँ पर होती है डिवीजन। अब डिवीजन में होते कौन कौन है सर ये तो बता दीजिए, बिल्कुल आपको बताऊंगा, ठीक है। सुनिए, जो डिवीजन होती है ना उसमें पार्टी, तो इसमें जो प्रत्येक डिवीजन में, यानी जितनी भी डिवीजन होती है Army में, चाहे स्टेट वाइज हो, स्टेट वाइज होते हैं, अलग अलग स्टेट में वाइज होते हैं, तो जितनी भी डिवीजन है ना, तो डिवीजन में जो हेड होता है वो मेजर जनरल रैंक के सी ओ जी के नेतृत्व में कार्य करती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। गार्ड ऑफिसर कमांडर, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो हमारी जो प्रत्येक डिवीजन है, यानी जितनी भी डिवीजन है उसमें जो मेंबर आते हैं वो मेजर जनरल रैंक के जो जे ओ सी, ठीक है, जैसे अब जे ओ सी का मतलब जो आपको पता होगा, जैसे बटालियन में एक जे सी होता है, है ना, जूनियर कमांडर ऑफिसर, ठीक है, मतलब उनका जो हेड लीड करता है, नीचे वालों को हवलदार हो गए, ठीक है, उनको। तो ऐसे डिवीजन में जो प्रत्येक हेड होता है ना उसमें मेजर जनरल रैंक के एक जेसीओ का नेतृत्व कार्य द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ जो डिवीजन होता है ना उसमें भैया कम से कम आपके लगभग पंद्रह हजार लड़ाकू सैनिक होते हैं, ठीक है, फायर करने वाले, तीर मार वाले, ठीक है, और आठ हज़ार सहायक सैनिक होते हैं, ठीक है, कितने आठ हज़ार क्या होते हैं, सहायक तत्व होते हैं, ये आपको ध्यान रखना, और भी जो हेल्प करते हैं, ठीक है। प्रत्येक डिवीजन में कई ब्रिगेड होती है। अब जो डिवीजन होता है, सिंपल सी बात है, डिवीजन सारा काम तो करेगी नहीं अकेला, जैसे आपको पता होगा एग्जीक्यूटिव पूरा काम तो करती नहीं, उसके नीचे भैया हमारे कैबिनेट मिनिस्टर जुड़े हुए हैं, है ना, जो उसको हम फिर कैबिनेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहते हैं। तो ऐसी हमारा क्या है डिवीजन। तो डिवीजन में जो है ना हमारे जो डिवीजन है वो हमारे कई ब्रिगेड में होती है। अब ब्रिगेड की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो डिवीजन के बाद कौन सा हमारा आ गया, तो यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। डिवीजन के बाद क्या आ गया हमारा ब्रिगेड, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना है। डिवीजन के बाद ब्रिगेड। अब भैया जो प्रत्येक ब्रिगेड है उसमें भैया एक ब्रिगेडियर होता है, आपको पता होगा ब्रिगेडियर, जिसकी भैया तीन स्टार और एक अपना वो होता है हमारा स्तंभ, अशोक स्तंभ, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो डिवीजन के बाद क्या ब्रिगेड, ब्रिगेड में एक जो हेड होता है ब्रिगेडियर, वो ही उसका ब्रिगेड का नेतृत्व करता है, लीड करता है। अब इसमें लगभग जो ना तीन हजार लड़ाकू सैनिक होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब बात कर लेते हैं, अब जो प्रत्येक ब्रिगेड ब्रिगेड होता है ना वो बटालियन में डिवाइड होती है, ठीक है। अब बटालियन की बात कर लेते हैं, ठीक है।
तो बटालियन। अब भैया बटालियन का जो नेतृत्व होता है ना वो कर्नल करता है। आप सभी को पता होगा, जैसे आपकी बटालियन दिल्ली में अलग अलग होती है, मेरी तो बटालियन डी है, मतलब हमारी दिल्ली में है ना। तो ऐसे में क्या होता है, आप हर किसी का एक, मतलब वहाँ पर एक हेड होता है, बटालियन को देखता है उसको कर्नल कहते हैं, ठीक है। आप सभी को पता होगा यार ये तो चीज़, ठीक है। वही आपको मैं ला रहा हूँ सारी जड़ से बिल्कुल चीज़ें, ठीक है ना, जमीन इस तरह से आपको चीज़ें बता रहा हूँ। बटालियन होती है उसका नेतृत्व कौन करता है, तो कर्नल करता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और सेना की इसमें जो इस इकाई भी होती है, ठीक है, ध्यान रखना। सेना की जो है ना मुख्य इकाई होती है, आपको भी ध्यान रखना है, ठीक है। जो आपको से पूछ, पूछे क्वेश्चन कि सेना की मुख्य इकाई कौन सी होती है, इकाई का मतलब वो स्ट्रक्चर, तो कौन सी होती है, बटालियन होती है। इसका नेतृत्व कौन करता है, तो कर्नल करते हैं। इसमें लगभग भैया नौ सौ और साथ साथ लड़ाकू सैनिक भी शामिल होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब भैया जो बटालियन होती है ना वो प्रत्येक कंपनी में डिवाइड होती है। आपको पता होगा जब हम कैंप लगाते हैं तो हमारी कंपनियाँ होती है ना, alpha bravo Charlie delta, same ऐसी ही होता है वहाँ पर। तो जितने भी मेंबर होते हैं उनको कंपनी वाइज काम दे दिया जाता है बटालियन में, बटालियन के नीचे। जैसे कॉलेज में अलग किसी को मेंबर बना दिया है ना, पता होगा ना, कोई अलग किसी के अच्छे मतलब वो बन जाते हैं जेसीओ है ना, ये ध्यान रखना है, पीआई है ना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। तो भैया बटालियन कंपनी में डिवाइड होती है, और जो कंपनी होती है ना उसका नेतृत्व भैया कौन करता है, मेजर या कैप्टन के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसमें भैया एक सौ बीस सैनिक होते हैं। अब ये जो एक सौ बीस सैनिक है ना, यही आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि how many soldiers in a include in a company, तो ध्यान रखना कितने होते हैं, एक सौ बीस होते हैं। तो वो ही सारी चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन पूछा जाता है तो इन तीनों से, ठीक है। तो कंपनी में नेतृत्व कौन करता है, मेजर करता है, कैप्टन भी, या इन दोनों में से कर सकते हैं, और एक सौ बीस सैनिक इसमें होते हैं। उसके बाद कंपनी डिवाइड होती है हमारी प्लाटून में, ये आपको ध्यान रखना है। तो प्लाटून का नेतृत्व कौन करता है, या तो कैप्टन कर सकता है या लेफ्टिनेंट कर सकता है, जो स्टार वाला, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। इसमें कितने सैनिक होते हैं, बत्तीस। यहाँ क्वेश्चन पूछा जाता है कि how many soldiers in a platoon, thirty two, ये आपको ध्यान रखना है। वन ट्वेंटी कंपनी में। अब जो प्लाटून होते हैं वो हमारे किस में चेंज होते हैं, मतलब बढ़ जाते हैं सेक्शन में। सेक्शन का जो नेतृत्व करता है कौन, हवलदार करता है या सार्जेंट करता है। इसमें कितने सैनिक होते हैं, दस। तो यहाँ से क्वेश्चन तीनों से बनता है हमेशा, ठीक है, ध्यान रखना कि कंपनी में कितने सैनिक होते हैं, तो एक सौ बीस, प्लाटून में एक बत्तीस और भैया सेक्शन में दस। बस इतना ही जानना है आपको। उम्मीद करता हूँ बेहतर तरीके से मैंने आपको समझाया होगा और आप समझ गए होंगे, ठीक है। लव यू यार, बहुत चीज़ें आपको बहुत प्यारी समझ के समझ रहा हूँ, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, ठीक है। तो बस आगे हमने बात अच्छे से कर ली आज इतनी ही, ठीक है। तो मैंने आपको उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें अच्छे से करा दूँगी, ठीक है। मैं बात तो करा तो देता सारी, लेकिन धीरे धीरे और आराम आराम से आपको मेरा यही पर्पज, मेरा पर्पज़ यही है आपको समझाने का, ताकि धीरे धीरे और आप अच्छे से रिवाइज भी कर सको, ठीक है। एकदम सारी चीज़ करा दो प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो बस इस सेशन में इतना ही। उम्मीद करता हूँ सेशन को प्लीज़ दिल से वीडियो को लाइक जरूर करना, और जो भी हमारे आपकी जो क्वारीज है यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर हमारा पूछ सकते हो। साथ ही साथ हमारे यहाँ पर बॉयज़ और गर्ल्स का अलग अलग ग्रुप है, तो आप यहाँ पर मेरे को अपना नाम और अपनी यूनिट नेम सेंड कर सकते हो, उसके यहाँ पर मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है, ध्यान रखना। ये हमारा मेरा कुलदीप इंडियन ये हमारा इंस्टाग्राम है, तो आपको यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी अपडेट मिलती रहेगी, और साथ ही साथ यहाँ पर टेलीग्राम से जुड़े रहिए, ताकि आपको जो पीडीएफ चाहिए ना, जो भी आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ पीडीएफ, है ना, सारे नोट्स यहाँ पर, ये आपको ध्यान रखना, तो आपको यहाँ पर मिलती रहेगी, ठीक है। और भैया यहाँ पर भैया जो चैनल है ना उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ जो बेल आइकन है ना उसे दबा लीजिए ताकि सारी चीज़ आपको मिलती रहे, ठीक है। और जिसको भी भैया यहाँ पर जो बुक चाहिए, जो रामबाण होगा अंतिम दिनों की, मतलब बूस्टर डोज, बूस्टर डोज जो आपको लगने वाली भी है थर्ड डोज, ठीक है, ध्यान रखना। दो तो लगवा चुका मैं अभी, तीसरी भी डोज पता लगने वाली होगी। तो बस आपको जो खरीदनी हो तो यहाँ पर ध्यान रखना, ncc ट्रिक बुक मेरे को मैसेज कर देना sir I am buy NCC trick book, तो मैं आपको सारी डिटेल्स भेज जाएगी। तो बस दोस्तों उम्मीद करता हूँ सेशन स्लो प्लीज दिल से वीडियो को लाइक जरूर करना। तो मिलता हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए विदा देता हूँ, जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।